तो इसलिए अब हमें समझना है कि सबसे बड़ा जो वैसे जो सुअवसर है मनुष्य जीवन का, वो भगवान बाबा के का सानिध्य ही है, भगवान बाबा का सानिध्य ही है। एक बार भगवान बाबा से, भगवान बाबा ने स्वयं ही पूछा, बताओ जीवन, इस मानव जीवन के अंदर में सबसे अधिक मूल्यवान क्या? तो सबने कहा स्वामी दिव्य प्रेम, किसने कहा भगवान साक्षात्कार, किसने कहा मोक्ष। भगवान बाबा ने कहा नहीं, भगवान बाबा ने कहा जब अवतार जन्म लेता है, जब अवतार मानव रूप में आता है, उसका सानिध्य प्राप्त करना, उसमें विश्वास होना, उसके दिखाए पद चिन्हों पे चलना, उसकी पाद सेवा करना, ये सबसे बड़ा जो है तुम्हारा सुअवसर है। और पाद पूजा क्या है? इसी प्रकार एक बार कुलवंत हॉल के अंदर में मदुरई के कुछ भक्त आए, उन्होंने एक पाद पूजा महोत्सव किया। उस पाद पूजा महोत्सव के बाद में वो बहुत सारे उपहार लेकर आए जिनको हमें अलग-अलग करके उनको लोगों को बांटना था।
जी।
तो वो सब कार्य जब खत्म हुआ तो भगवान बाबा ने हमें इंटरव्यू रूम के लिए बुलाया, बड़े प्रसन्न थे और कहा देखो पिछली बार इस, इस कार्य के लिए 4 दिन लगे, ये इस बार ये कार्य 2 दिन में ही पूरा हो गया। भगवान बाबा ने हमें कुछ उपहार भी दिए और हमें अपने सानिध्य में बुलाया और इंटरव्यू रूम, इंटरव्यू, इंटरव्यू भी दिया। तो फिर बाबा ने हमसे पूछा कि बताओ पाद पूजा का असली अर्थ क्या है? तो मैं तो भगवान बाबा के चरण सेवा कर रहा था, तो मैंने कहा मैं जवाब तो नहीं दूंगा क्योंकि मैं तो पाद सेवा कर ही रहा हूँ ऑलरेडी। तो भगवान बाबा ने पूछा क्या है पाद सेवा? तो कुछ लोगों ने जवाब देने का प्रयास किया पर भगवान बाबा प्रसन्न नहीं हुए जवाब से। फिर भगवान बाबा ने खुद कहा, और ये बात समझने की है कि भगवान बाबा जब हमारे नज़दीक होते हैं, हमें कुछ आशीर्वचन देते हैं, तो वो सिर्फ उस व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है, वो पूरे समाज के लिए है, वो पूरे ब्रह्मांड के लिए है, वो हर किसी के लिए है। वो जो दिशा निर्देश जो है, जो उनका आशीर्वचन जो है, जो उनकी हम समझे कि आध्यात्मिक आज्ञा है भगवान बाबा की।
जी।
तो भगवान बाबा ने कहा देखो जब भगवान अवतार लेकर आता है तो वह समय पटल के ऊपर में अपने चरण रखता है, और उनके चरण हैं, चरण चिन्ह है प्रेम और सेवा, और अधिक प्रेम और, और अधिक सेवा, उससे भी अधिक प्रेम, उससे भी अधिक विस्तारित सेवा। भगवान बाबा ने फिर हमारी ओर देखा और बोला तुम्हारा कार्य क्या है? उन पद चिन्हों के ऊपर में अपने पांव रखना, अपने पाद रखना और भगवान तक पहुंचना, ये असली पाद सेवा है। सिर्फ मेरे पांव दबाना मतलब ये पा-, पाद सेवा नहीं है। <laughs> मैंने कहा ठीक है स्वामी, समझ गया मैं कि ये सिर्फ पाद सेवा नहीं है। और उनकी शिक्षाओं का, उनकी आज्ञाओं का, उनके दिशा निर्देशों का पालन करना अपने जीवन में, मेरे ख्याल से ये सबसे बड़ी भगवान बाबा की पाद सेवा है।
तो सर फिर वो कैसे फलीभूत हुआ अ, आपके अध्यापन की अपॉर्चुनिटी में, उस अवसर में अ, भगवान बाबा ने प्रिंसिपल सर को पुट्टपर्ती संदेशा भिजवाया।
हाँ बस उसके बाद में वही हुआ, हम सब लोगों को एनरोल कर दिया गया प्री पीएचडी प्रोग्राम के अंदर में और हमारा पीएचडी जो है चालू हो गया। उसके बाद में जब जैसी पीएचडी ख़त्म हुआ तो उसके बाद भगवान बाबा ने हमसे पूछा कि हम क्या करना चाहते हैं अब। तो हमने यही बोला, भगवान हमको तो आपकी सेवा ही करनी है। तो हम उस समय हम वृंदावन के अंदर में थे और उस समय वृंदावन में जो वाइट फील्ड का जो हॉस्पिटल है उसका उद्घाटन अभी अभी हुआ था वाजपेयी सर के द्वारा और हम सब लोग उस उस कार्य के अंदर में भी हम लोग निहित थे, हमको भी सुअवसर मिला। तो फिर भगवान बाबा ने हमसे एक दिन हमको बुलाया, हम सातों रिसर्च स्कॉलर्स को, और बोला देखो इस रिसर्च स्कॉलर्स के लिए टेक्नीशियन बॉयज़ की बहुत ज़रूरत है और मैं चाहता हूँ कि तुम सात सातों बच्चे जो हो अपने, उस समय हमारी पीएचडी एक एक साल हो चुकी थी।
अच्छा, अच्छा।
हाँ, उस समय हमारी पीएचडी एक एक साल हो चुकी थी। बाबा ने बोला देखो पीएचडी तुमने एक साल किया, कोई फ़ायदा नहीं है इतना ज़्यादा, अभी तो एकेडमिक्स के अंदर में जाओगे, पर अगर मेरा सच्ची में तुम मेरा अनुग्रह प्राप्त करना चाहते हो, अगर किसी को तुम का जीवन बचाना चाहते हो और मेरा मेरी मेरी कृपा प्राप्त करना चाहते हो तो हॉस्पिटल में जाओ और और जो जो पेशेंट है उनकी सेवा करो, जो जो लोग बीमार हैं, जो लोग जिनको ज़रूरत है तुम्हारे तुम्हारी मदद की, उनकी उनकी मदद करो। तो हमने कहा स्वामी हम तो तैयार हैं आपके, आप जो भी आज्ञा देंगे हम करने के लिए तैयार हैं। तो हम जाओ, मैं पहले आप माता पिता से पूछ कर आओ, अगर तुमको तो अगर वो भी कहते हैं कि हाँ तो तुमको मैं हॉस्पिटल में तुम्हें ट्रेनिंग के लिए भेजूंगा दिल्ली में, फिर तुम जाके हॉस्पिटल ज्वाइन करना। मैंने कहा हम स्वामी हम हम तैयार हैं चलने के लिए। अगले दिन अगले दिन बाबा ने हमको बुलाया और भगवान बाबा ने बोला देखो तुम्हारे ही बैच के करीब 22 और या 23 बच्चे जो है इंतज़ार कर रहे हैं किसी न किसी सुअवसर के लिए, तो तुम अपनी पीएचडी कंटिन्यू करो और मैं उन बच्चों को हॉस्पिटल के अंदर मैं मैं अवसर दे रहा हूँ। आपको मालूम ही है 99 बैच के अंदर में कितने 24 बच्चों को करीब वहाँ पर सुअवसर दिया गया है टेक्निकल जॉब्स का, मैनेज मैनेजरियल जॉब्स का, तो वो वहाँ पर कार्य कर रहे हैं। तो उसके बाद में भगवान बाबा ने हमको कंटिन्यू करने के लिए कहा, हमारा और कोई विशेष नहीं हुआ, हम वाइस चांसलर ने हमको बुलाया, फॉर्म भरने के लिए दिया और हमारे लिए जो है रिसर्च, हमारे जो गाइड्स हैं वो हमारे लिए निश्चित किए गए और हमारा पीएचडी फिर चालू हुआ। उसके मध्य में एक बात ऐसा हुआ कि बाबा ने हमारे हमारे गाइड ने बोला कि बाबा इन मैनेजमेंट रिसर्च स्कॉलर्स को मुंबई लेके जाना पड़ेगा और वहाँ पर ये डेटा डेटा कलेक्शन करेंगे अपनी पीएचडी के लिए। तो भगवान बाबा ने ठीक है तुम भी जाओ, आ, पर तुम ये लोग चले जाएंगे डेटा कलेक्शन के लिए, तुम तो घर में बोर हो जाओगे। तो भगवान बाबा ने हमारे एक स्टूडेंट हैं वो मुंबई के, वो पहले पंजाबी कैंटीन में कार्य करते थे, मिस्टर पंजाबी, उनको बोला देखो ये सब बच्चे जाएंगे मुंबई में, तुम्हारा घर मुंबई में है ना, तो ये सब बच्चों के लिए गेस्ट हाउस मैंने अरेंजमेंट कर दिया है, अब सब सब बच्चे चले जाएंगे अपना रिसर्च डेटा कलेक्शन के लिए, ये हमारे राधा स्वामी ये बोर हो जाएंगे, तुम उनके साथ बातें करना। <laughs> तो भगवान बाबा ने उनको हमारे साथ में भेज दिया। तो हमने जब हमारा जाने का समय निश्चित हो गया तो मैं बहुत उदास था कि भगवान बाबा को छोड़ के जाना पड़ेगा सिर्फ डेटा कलेक्शन के लिए, अगर भगवान बाबा चाहें तो सब कुछ डेटा यहीं पर हमें मिल सकता है, जाने की हमें क्या ज़रूरत है, आना जाना मिला के सब दस ग्यारह बारह दिन बाबा से हम दूर रहेंगे। तो मैं बहुत विहल था, मैं बहुत उदास था और मैं बहुत परेशान था कि बाबा मुझे क्यों भेजना चाहते हैं। तो अचानक ऐसा ही हुआ कि उस समय उस समय के महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर और उनकी फैमिली पुट्टापर्ती में आए। तो कुछ समय के बाद में भगवान बाबा ने मुझे कहा कि तुम अंदर आओ। तो जैसे ही मैं अंदर गया अभिषेक, मैंने पहली बार अपने जीवन, पहले शायद पहली और आखिरी बार देखा कि भगवान बाबा के सिर के आसपास में इतना बड़ा प्रकाश का आभा,
ओह!
और इतना प्रकाश है जैसे कि उनके भगवान बाबा के सिर से प्रकाश निकल रहा है और करीब दो फीट तक जा रहा है, गोल्डन प्रकाश, एक स्वर्णिम प्रकाश। और मैं मैं जैसे अंदर घुसा, मैं इंटरव्यू रूम के मैं स्तब्ध रह गया। मैं तो कुछ कह नहीं पा रहा हूँ, बोल नहीं पा रहा हूँ। मैं तो प्रकाश को देख के ही मैं बिल्कुल बिल्कुल मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं क्या करूँ, क्या कहूँ। तो भगवान बाबा ने बोला, हाँ हाँ इधर आ जाओ, बैठ जाओ बैठ जाओ। तो मैं बैठ गया, पर मेरा पूरा जो ध्यान केंद्रित है बाबा के आभा के ऊपर में। तो भगवान बाबा ने बोला, देखो ये चीफ मिनिस्टर हैं हमारे महाराष्ट्र के और इनके जो सुपुत्र हैं वो अमेरिका पी एम बी ए के लिए जा रहे हैं, आप इनको एम बी ए, हमारे एम बी ए के बारे में बताओ। तो मैंने फिर अपने हमारे एम बी ए के बारे में बताया किस तरह से हमारा जो है वैल्यू बेस्ड इंटीग्रल एजुकेशन है, किस तरह से शरीर, मन और आत्मा तीनों पे ध्यान दिया जाता है, किस प्रकार स्केड्यूल है, किस प्रकार से स्पेशल वैल्यू बेस्ड एजुकेशन है, सब कुछ मैंने बताया करीब पाँच छः मिनट में। तो फिर बाबा ने उनको कहा, देखो ये बच्चा भी और और बच्चे भी मुंबई आने वाले हैं अपने डेटा कलेक्शन के लिए, तो ये मुंबई में रहेंगे कुछ समय के लिए। तो चीफ मिनिस्टर कहते हैं, स्वामी इनको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ये हमारे घर में रहेंगे सारे के सारे। भगवान बाबा देख कहते हैं, मैं अपना बॉयज़ को कभी भी पॉलिटिशियंस के पास में नहीं छोड़ता है। <laughs> तो भगवान बाबा ने बोला, नहीं नहीं तुम ऐसा नहीं है, इनके लिए मैंने अरेंजमेंट कर दिया है, ये सब कुछ इनके लिए सब कुछ है, कोई ऐसी बात नहीं है। तो ये लो। फिर मैंने उन्हें बाबा ने बोला कब जाता है, तो मैं बाबा का आभा देख के और भगवान बाबा के जाने की बात सुन के मैं तो और भी बहल हो गया और मैं रोने लगा। मैंने कहा बाबा मुझे आप मत भेजिए बाबा, मैं इधर ही ठीक हूँ, मैं डेटा वेटा सब यहीं से कर लूँगा स्वामी, मुझे कहीं जाने का ज़रूरत नहीं है। नहीं नहीं तुम्हारा गाइड बोला है तुमको जाने की ज़रूरत है। और मैंने कहा बाबा, बाबा ने बोला सिर्फ एक हफ्ते की तो बात है। मैंने कहा स्वामी आना जाना मिला के पूरा ग्यारह बारह दिन हो जाएंगे स्वामी, मुझे कहीं जाने की इच्छा नहीं है आपको एक पल भी छोड़ने की। तो मैं उस समय, जबकि हमारे साथ में वी आई पीज़ और वो गेस्ट मौजूद थे, फिर भी मैं भगवान बाबा के आभा को देख के और भगवान बाबा के जाने की कथन सुन के मैं तो बहुत ही बेहल हो गया कि मैं, मैं बाबा आपको छोड़ के मैं क्यों जाऊं। एक आपका दर्शन जो है अमूल्य है, स्वर्ग के देवताओं को भी आपका एक दर्शन नहीं मिलता होगा, और मैं दर्शन छोड़ के मैं भगवान बाबा का मैं कुछ डेटा कलेक्शन के लिए जाऊं, जबकि आप पूर्णतः सक्षम हैं उस डेटा को यहाँ पर मुझे देने के लिए।
<chuckles> जी। जी।
पर भगवान बाबा ने कहा नहीं, नहीं जाना तो पड़ेगा। तो फिर मैं भगवान बाबा के चरणों में सिर रख के रोने लगा। फिर बाबा ने मेरे अश्रु पोछे और बोला, उनसे बोला, उन बच्चों देखो देखो चीफ मिनिस्टर, हमारा boys all very good boys, बाबा को छोड़ के कभी नहीं जाता है, तो इसलिए कोई बात नहीं, तुम जाओ बाहर बैठो। मुझे बाबा ने बाहर भेजा और उसके बाद बाहर आके बैठा। तो इस तरह के कई अनुभव हैं स्टूडेंट टाइम के, रिसर्च स्कॉलर्स टाइम के, और स्पेशली ड्रामा के समय के जो अनुभव हैं उनका तो मतलब आप ये समझिए कि बाबा मेकअप रूम में आके बच्चों की कंघी कर रहे हैं, उनका मेकअप ठीक कर रहे हैं, लिपस्टिक लगा रहे हैं और उनकी ड्रेसेस को सही जगह से कर रहे हैं।
जी।
हर एक चीज़ के अंदर में बाबा शामिल होना चाहते हैं बच्चों के जीवन के अंदर में।
जी, जी, जी।
इससे बड़ा और सौभाग्य क्या हो सकता है कि भगवान बाबा ये कह दें कि मैं अपने जीवन का आखिरी कतरा तक अपने बच्चों के लिए देने, त्याग करने के लिए तैयार हूँ।
जी।
ये मेरा तो शायद रामकृष्ण परमहंस के एक विवेकानंद थे, पर मेरे तो सारे बच्चे ही विवेकानंद के बराबर हैं।
जी, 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 जी।
वो समय आने के ऊपर में वो मेरे इतना प्रचार करेंगे और इतना उनका अटूट विश्वास रहेगा कि उनको देख के लोग समझेंगे कि भगवान बाबा के जीवन का आदर्श क्या था।
जी।
फिर एक दिन वो आएगा जब एक अगर एक अंधा भी होगा जिसने कभी बाबा के बारे में सुना भी नहीं है और कुछ कहा भी जानता भी नहीं है, अगर उससे पूछा जाए कि हाँ सत्य बाबा कौन है, तो वो सविश्वास बोलेगा कि हाँ भगवान बाबा अवतार, भगवान बाबा भगवान।
जी। सर आपके जॉइनिंग का दिन कब आया वो मौका कब आया?
2005 में 2005 में 22 सितंबर को 2005 को उस समय हमारा अपॉइंटमेंट हुआ और एज ए टीचर हम आए। और भगवान बाबा जब यूनिवर्सिटी में आते थे, एमबीए कॉलेज में बाबा की विशेष कृपा रही। भगवान बाबा जब हमारा एमबीए कॉलेज शुरू हुआ तब भगवान बाबा कई सब्जेक्ट्स भी पढ़ाते थे। बाबा कहते थे देखो awareness is my subject, rural development is my subject and common sense is my subject.
हुँ। अरे वाह!
ये मैं आके तुमको समझाऊंगा किस तरह से।
वाह, वाह!
और भगवान किस तरह से क्लास में भी आते थे और लेक्चर्स दिया करते थे हम सबको मैनेजमेंट टॉपिक्स के ऊपर में, जो टॉपिक्स हार्वर्ड के अंदर में भी अभी प्रवेश नहीं किए थे, जिनके बारे में कोई जानकारी नहीं थी किसी को भी, वो सब्जेक्ट भगवान बाबा ने हमारी एमबीए कॉलेज में उन्होंने बाबा ने शुरुआत करवाई। तो इस प्रकार से भगवान बाबा हर पल हर क्षण, और हमारा एमबीए डे स्पेशल हुआ करता था हमेशा, और भगवान बाबा हमेशा हमारे एमबीए डे के ड्रामा को देखने के लिए, एमबीए एमबीए डे में स्पेशल फंक्शन के लिए भगवान बाबा ज़रूर उसके अंदर में शामिल हुआ करते थे।
जी।
तो इस तरह से भगवान बाबा की ना सिर्फ हॉस्टल में, ना सिर्फ ना सिर्फ ना सिर्फ मंदिर में, ना सिर्फ पीएचडी के अंदर में, मैं कहता हूँ कि हर पल जो है भगवान बाबा के साथ में हमारा स्वर्णिम ही रहा है और वो एक यादगार है सिर्फ हमारे लिए।
जी।
इसलिए हम चाहते हैं कि उस स्वर्णिम यादगारों को सबके साथ में बांटें ताकि और भी लोग इससे लाभान्वित हों।
जी। जी।